हाई गाईज आम संतोसी और यह है नवरात्रे वाला 2024 का ब्लॉग मेरा बहुत जानती हूं बहुत ज़्यादा लेट हो गया पर आपके साथ शेयर करना जरूरी था तो मेरा यह पहला ब्लॉग है आपको कैसे लगेगा मुझे कमेंट सेक्षिन में जरूर बताना तो चलिए आपको बताते हूं कि यह नवरात्रे मैंने कैसे मनाया और यह मेरे ले क्य होगा क्योंकि यह साल मेरी बेटी हुई है इसलिए यह बेटी ले बहुत ज़्यादा खास है तो बेटी का मेरा पहला है नवरात्रे क्योंकि पहला जो जब वह पैदा हुई थे न उस साल का मैंने बनाया नहीं था क्योंकि वह फर्स मंत में ही थी यह मैं मना रही हूं सर्द बहुत ज्यादा जुरूरता मेरे को दिल से चाहिए था कि मैं यह करूँ जब मेरी हाइल्स थोड़ी से अच्छी हो जाएगी तो यह चाहते थे कि आप लोग को लगे कि यार मैंने 9 दिन का जुड बोला तो मैं आपको honest री बता दो मैं नौ दिन का fast नहीं रखा मैंने शुरू के 2 दिन रखे और last के 2 दिन रखे बीच के जो 3-4 दिन ते उसे skip कर दिया और अपना last final बनाया थे तो सेकंड डे में आपको बताती हूँ, हमने पहले दिनी अपना बैट थोड़ा सा शिफ्ट किया था, तो मेरे घर में थोड़ी सी जगह होगी थी वैसे तो काफी बड़ा घर है तो इसमें स्पेस भी बहुत ज्यादा जैसा कि आप लोगों को पता है, तो लड़कों को बिठ अब मेरे लेग क्या क्या करती थी, तो यह है मेरी फ्रेंड जैसा कि आप लोगों को पता है, यह लिए क्या आई थी मेरी बेटी के लिए बहुत प्यारे कपड़े, वीडियो बहुत लेट आई है, मुझे भी पता है, पर प्लीज आप मुझे बताना कि आपका नवरात ने क कमन सेक्शन में जरूर बताना, तो यह कपड़े मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए, लेकिन मुझे पता से जला कि मेरा कुकर खराब हो गया, और मैं थी भूकी, तो मेरे ले बहुत ज्यादा चैलेंजिंग टाइम होता है, अपने ले समय को निकालना, तो मैंने अपनी ल बहुत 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 बादाल चावल बनाके खिलाए, तो गुन-गुन को मेरे हजबन यह खिलाते है, मेरे हाँसे वह खाती नहीं, तो शाम को मैं उली हूई हूँ तियार और यह मुझे से मिलने आये हूए है, यह जो भी हैं अच्छे फ्रेंड्स है, जो मेरा बहुत अच बना रहे हैं। इनकी महरवानी के वजह से किंगी है। कि यहांपे यहां पे आपको पताईजिशन की वजए से किस таких काम defending रहों मेरी गुंगौन आ गई है जला हैं। मेरी भी दोसट बंगे हैं ittॉन्या वोक्त अच्छी बन गई है लिए हमारी की बंगे है। तो शाम की आरती कर रही हो मैं, साधा समान मेरा आपको दिखेगा नहीं, मैंने मंदिर जमीन पर लगा दिया, पहले मैंने टेबल पर लग रहा था, लेकिन अप नीचे रखती है, और मेरे हजबन आया है, तो यह हमारा quality time, मैं आपको खास बात बताओ, मेरा जो बर्त का खाना मेरे हजबन ने बनाया, वो भी रात को, तो दुपैर का खाना तो मैं बना ले तू, पर रात का खाना उन्होंने ही बनाया, यार इतना भूके रहने के बादा मेरी बिल्कु भी हिम्मत नहीं हो रही थी, खाना बनाने की, तो उन्होंने का मैं बनाता हूँ, यह है फाइनल तो यहां पर कर रहे हैं यह दोनों मस्तियां मैं जब तक सोके उठी मेरे हजबन ने यह चने वगेरा उबाल के रख दियते हैं इसकी आधी से जादा तयारी ना उन्होंने कर दी तो सीरिसली मैं बहुत जादा हैपी थी कि यार आज तो मुझे इतनी जादा हैल्प मिल गए नहीं वरना मुझे अकेले ही त्यार होना पड़ता और त्यारिया करनी पड़ती तो फिलाल मैंने यह साड़ी पैनी है पिछली बार तो मुझे इतना त्यार होने का भी टाइम नहीं मिला था क्योंकि आज मेरे हजबन ने क कर दिया ना तो मेरे को बहुत समय मिल गया नहां दोके चीजों को त्यार करने वहाँ लेकिन मेरी बेटी होगे ना तो मेरे पास फुरसत नहीं है तो मेरे हजबन ने मुझे बहुत ज्यादा है तो आज मैंना फांडेशन लगाने वाले हो फिर से और थोड़ा सा अच्छे स त्यार होंगी तो मुझे बताना कि मैं कैसी लग रही हूँ अगर मैं अच्छी लग रही हूँ तो मैं इसको ना आगे कंटीनी करूंगा और अगर मैं बिकाह लग रही हूँ तो मैं यह चीजें कर दूँगा क्योंकि इससे पहले ना मैं फांडेशन वागे लगाती थी मैं फ़लाल कैसी लग रही है हूं तो जबतर मैं त्यार हो रही थी मेरी बेटी ऊड़ गई मैने सोचा यार यह जब तर थोड़ी देर सूर ही है तो मैं त्यार होग हो और इसने उड़ती ना मुझे ऐसे देखा कि वह सप्राइज नहीं मठी है को नहीं मैं मम्मी है भी या तो फिलाल मुझे यहां बताओ मैं कि इस मोटा पर भी मैं कैसी लग जो थोड़ी बहुत त्यारी बची थी वह मैंने खुद कर लिया अब तो गुंगुन उड़ गई है तो मैं इसके साथ ही मैंने करना पड़ेगा लेकिन यहां देखो मुझे अब ध्यान आया कि मैंने यहां मैं आया हूँ लड़कियों को लेने के लिए तो इनके पैरंट से बात करके मैं इनको अपने घर बुला के लए और मेरे पास ना हमेंसा लड़किया ज्यादा हुजाती मेरी किसमत बहुत अच्छी है कि मैं हमेंसा बच्चे ना ज्यादा ही जिमा पाती हूँ आज ही क मैं सबसे ज़्यादा सप्राइज था कि इन बच्चों का मुझे कॉंप्लिमेंट देना कि आप बहुत ज़्यादा अच्छे दिख रहे हो वह भी साड़ी मेरा अजबन ने भी मुझे सुभा से कॉंप्लिमेंट नहीं दिया और लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा कि इन पड़ गई तो मुझे दुबारा बनाना पड़ा बच्चों के लिए कुछ बच्चे ना एस्टा हो गयते हैं मत्तब मैंने 15 से 16 बच्चे साथ जिमाए हैं तीन लड़के बाकि सारी लड़किया थी तो मेरे पास बच्चे हर साल जादा हो जाते हैं पर मुझे इनना आगे और पीछे ने रोड़ इतनी बंचुकी है बाकी की काम चल रहा है तो फाइनल काम कल या पर सोंबात हो जाएगा कम्प्लेट में लेवर काम कर रहे हैं तो यह सामने वाला घर और यह बगल वाला घर तो आप यहां पर देख सकते हो कि कितने सारा काम बचा हुआ है तो बच्च एनने कि और उतलं कि जादा खूश रहता हैं विए निलेख क ब क्मेंट होती है आह तो मैं पूमां कि ऑम करके भी कि किस घरा रखे बच्च आख गव्यक्ति कि अंडयले निकोर है कि टक्त रहते हैं तो आप तो को समझ में आ गया होगा कि मैं किसके घर जा रही हूँ तो मैं आपको बताई देते हूँ मैं जा रही हूँ अंजली की मम्मी के यहाँ सभी बच्चो को लेकर पर उन्होंने का था कि हम बाद में जिमाएंगे तो इन्होंने अपने कुछ दोस्तों को यार दोस्तों को बताया वा था तो वो बच्चे आया और मेरा खाना इनके घर पर ही होगा तो मेरी गुन-गुन को इन्होंने जिमाया और अभी मुझे अपनी सब्सवाल भी जाना था तो यहां पे जीमने के बाद आज में खाना यही कहने वाली हो तो अब हम जीम रहे हैं खाना सभी बच्चों को खाना खिलाने के बाद, अब हम अच्छे से यह खाना खाया बिलीव निकरों के मैंने बहुत जादा खाए मैंने 16 पूरिया खाई है और थोड़ी से चावल इतना ठूसने के बाद मेरे अंतर आत्मा को सांती विली 9 दिन से जो भूगी थी मतलब थोड़ा ज्यादा भूकी थी तो यहां पर मैं अपनी बेटी के साथ एक अच्छी से रिल सूट करने की कोशिश कर रही हूँ पर जिसके हाथ में कैमरा एना उसने बिल्कुल भी अच्छी से सूट नहीं गया मेरा पेट किता गंदा दिख रहा है उसनों मुझे बताया नहीं और मेरी कॉलिटी बहुत बेकार लगए उसनों मुझे बताया नहीं तो मैं जैसी भी जिस आलत में थी फाइनली शाम को थक कार के मुझे इतनी गंदी नींद आड़ थी मैं सूच है एक छोटी से रिल हो वैसे तो इतना ज्यादा दिख नहीं रही हो पर फिर भी मैं बहुत बेकार दिख रही है तो सो के उठी थी तो दिखा मेरी आइज से टैमक कासी हुए है और लिप्स्टे गया सारा में उतार चुके है तो मैं इससी सोगी थी बरतन काफी ज्यादा पढ़य है आप देख स झाल झाल